रमेश जी नमस्कार।
नमस्कार भैया जी, नमस्कार नमस्कार।
और बताएँ कैसे हैं आप?
बढ़िया है भैया जी, आप बताओ जरा।
बस ठीक है। सबसे पहले रमेश भाई मैं आपसे जानना चाहूंगा कि एक बार अपना पूरा एड्रेस बोल दीजिए, क्योंकि काफी किसान भाई हैं जो कि आपके क्षेत्र से भी होंगे तो उनको भी आपके बारे में पता चले।
हमारा एड्रेस है गांव पड़ेगा सर पतिला।
पतला।
हाँ, गांव पतिला पड़ेगा, पोस्ट भी पतिला, जिला सिद्धार्थनगर, उत्तर प्रदेश।
जी, एक बार अपना फोन नंबर भी बोल दीजिए।
Nine double zero five three four eight six four nine.
जी, तो रमेश भाई सबसे ज्यादा जरूरी चीज जो है वो है ये कि आप जब शुरू शुरू में बर्ड लेके गए थे उस टाइम पे आपके मन के अंदर जो उस टाइम पे बीत रहा था, थोड़ा सा वो दोस्तों को एक्सप्लेन करें अपने अंदाज में।
हाँ। हाँ। हाँ भैया, जब बर्ड लेकर गया था तो बहुत पहले हफ्ता में बहुत मोर्टेलिटी हो गई थी, इसीलिए मन एकदम विचलित हो गया था कि अब फार्म बंद कर दें।
जी जी जी।
लेकिन आपने हमें उत्साह दिया और फिर हमने लगन से काम किया।
जी।
हाँ, तो रिजल्ट अच्छा आया बाद में।
दोस्तों मैं बताना चाहूंगा, ये रमेश भाई मुझे कहते थे कि भाई ये जो है मेरा 500 बर्ड था इनका, कह रहे थे इसको किसी के फार्म में ले जाकर डलवा दीजिए और वो चाहे मुझे एक महीने दो महीने बाद पैसा देगा, लेकिन इसको हटवा दीजिए भैया, क्योंकि इतना मोर्टेलिटी हो रहा है और हमें लग रहा है कि हमारी कुछ भी बचत नहीं हो पाएगी।
हाँ।
ये इतना ज्यादा नर्वस फील कर रहे थे उस टाइम दोस्तों, पर हमने इनको अपने हिसाब से इनकी सहन शक्ति को बढ़ाया और इनको मोटिवेट किया। हमारे खालिद भाई ने भी बहुत ज्यादा कोशिश किया और हम लोगों ने इन, इनका पूरा सपोर्ट किया कि भाई आप काम करिए, आपको फायदा होगा।
हाँ।
तो रमेश भाई ये बताएं कि आपने बर्ड किस दिन डाला था, वो तारीख कुछ आइडिया है आपको, याद है?
हाँ भैया, हमने बर्ड 18 जनवरी को सन 2022 को डाला था।
18 जनवरी सन 2022 को आपने बर्ड डाला था। उस दिन चिक्स का क्या रेट था?
उस दिन चिक्स का रेट तेईस रुपया चिक्स था।
तेईस रुपए का दोस्तों चिक्स था।
हाँ।
अच्छा, तो आपने कितने बर्ड डाले थे?
बर्ड हमने डाला था पाँच सौ।
500 बर्ड डाला था आपने।
हाँ।
रमेश भाई आपने बर्ड तेईस सौ लिया, नहीं तेईस हजार का लिया, कितने क्या कैसे है जरा एक बार बताएं फिर से।
हाँ। नहीं, तेईस रुपये का बर्ड लिया था, पाँच सौ ग्यारह हजार पाँच सौ का बर्ड था।
तेईस रुपए का, हाँ, ग्यारह हजार पांच सौ का बर्ड था।
हाँ।
और आपने फीड कितने की खरीदी थी?
फीड हमने साठ हजार का फीड खिलाया था।
अच्छा ये बताएँ आपने प्री स्टार्टर कितना लिया, स्टार्टर कितना लिया और फिर फिनिशर कितना लिया था?
हमने प्री स्टार्टर पाँच बैग लिया था स्टार्टर पंद्रह बैग और फिनिशर पंद्रह बैग लिया था जिसमें चार बैग अभी बच गया है।
अभी भी आपके पास चार बैग बचे हुए हैं फिनिशर के।
हाँ फिनिशर का। हम्म।
जी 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 जी। अच्छा रमेश भाई मैं जो सबसे ज्यादा जरूरी है वो जानना चाहूंगा, आपने बर्ड कितने में सेल किया, ओ सॉरी कितना दिन के बाद सेल किया, कितने दिन अपने फार्म के अंदर रखा था?
हाँ। फार्म के अंदर हमने रखा था चौंतीस दिन।
चौंतीस दिन
हाँ चौंतीस दिन पे बर्ड सेल हो गया था।
सेल हो गया।
हाँ।
अच्छा रमेश भाई जो आपका बर्ड था इसका लगभग वजन कितना गया था?
अब इसका वजन एवरेज वजन दो किलो था लेकिन कोई कोई बर्ड दो किलो सात सौ दो किलो आठ सौ दो किलो पाँच सौ ऐसा था।
जी जी एवरेज वजन जो था यानी औसत वेट जो था दो किलो आया था।
दो किलो था कोई कोई डेढ़ हाँ।
हम्म। तो रमेश भाई अभी मैं एक चीज ये जानना चाहूंगा कि आपने कौन से दिन में यानी बर्ड अपना सेल किया है?
हाँ। हमने बर्ड को सेल किया था बाईस फरवरी को सन दो हज़ार बाईस को।
22 फरवरी सन 2022 को अपने अपना बर्ड बेचा है।
हाँ बर्ड बेचा।
रमेश भाई उस दिन रेट क्या था कुछ?
हाँ उस दिन रेट एक सौ आठ रुपये खुला था मंडी का रेट।
जी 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 जी। उस दिन दोस्तों आप अभी दो दिन पहले की बात ही है तो रेट इस समय बहुत ही अच्छा चल रहा है।
हाँ हाँ।
अच्छा तो रमेश भाई आपका माल जो टोटल तैयार हुआ
हम्म।
वो कितना तैयार हुआ था?
वो तैयार हुआ था भैया जी नौ सौ चौदह किलो माल तैयार हुआ था।
914 किलो माल।
हाँ।
जी जी जी। अच्छा एक चीज और जानना चाहेंगे, यानी टोटल आपने जो दाना साठ हजार रुपए का खरीदा था
हाँ।
और मेडिसिन कितने में, मेडिसिन कितने की आई आपकी?
तीन हजार रुपये की।
तीन हजार रुपए की आपकी मेडिसिन आई है।
हाँ।
और कुछ खर्चे लगे हैं इसमें?
और वो फार्म हमारा नहीं था हम रेंट पर लिए थे तो चार हजार रुपया उसका भाड़ा था।
चार हजार उसका भाड़ा और भी कुछ खर्चा आया था?
ठंड बहुत हाँ, ठंड बहुत पड़ रही थी मंद मध्य ठंड में हमने डाला था तो पंद्रह सौ का बुरादा लग गया था।
जी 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 बिल्कुल, वो तो भाई जाहिर सी बात है सभी के फार्मों पे लगते हैं, लगता है बुरादा।
हाँ और अन्य खर्चा पकड़ लीजिए पंद्रह सौ का था जिसमें वो सब दवा और लगी थी पल्ली का खर्चा ये सब था।
तो अच्छा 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 अच्छा।
हाँ।
तो कुल मिला के आपका टोटल जो खर्चा आया वो कितना आया रमेश भाई?
टोटल खर्चा भाई इक्यासी हजार पाँच सौ आया था।
इक्यासी हजार पांच सौ रुपये यानी आपका ट्रेवलिंग से लेके और सारा खर्चा मिला के इक्यासी हजार पांच सौ रुपये।
हम्म। हाँ सब। पाँच सौ रुपये आया था।
जी जी जी। अच्छा तो अब ये बताएँ कि आपका जो माल तैयार हुआ वो कितना तैयार हुआ और आपने कितने का बेचा?
माल जो तैयार हुआ था वो नौ कुंटल चौदह किलो तैयार हुआ था और सेल हुआ था निन्यानवे हज़ार दो सौ पच्चीस रुपये का।
जी। अच्छा निन्यानवे हजार दो सौ पच्चीस रुपए का आपका सेल हुआ।
हाँ हाँ।
रेट भी उस दिन एक सौ आठ रुपए था।
हाँ हाँ।
तो इस तरह से यानी साढ़े आठ रुपया था ना आपका?
हाँ हाँ एक सौ साढ़े आठ रुपया।
एक सौ साढ़े आठ रुपया।
हाँ हाँ।
तो ये बताए रमेश भाई आपका शुद्ध मुनाफा जो हुआ वो कितने का हुआ?
हाँ। शुद्ध मुनाफा हुआ भैया सत्रह हजार सात सौ रुपये का शुद्ध मुनाफा हुआ।
अच्छा हाँ एक चीज जो जानना चाहिए था वो तो मैं भूल गया था।
हाँ।
आपके यहाँ मोर्टेलिटी कितनी हुई थी?
मोर्टेलिटी भैया चालीस मोर्टेलिटी हो गई।
चालीस मोर्टेलिटी हुई।
हाँ।
और इसके बाद में आपका जो माल बचा था वो आपका निन्यानवे हजार रुपए का सेल हुआ।
सेल हुआ था।
और आपका जो बचत हुआ 500 बर्ड पे, यानी अब वो तो भाई आपने 500 बर्ड डाला था तो हम लोग तो 500 बर्ड ही पकड़ेंगे ना।
हम्म। हाँ हाँ।
तो 500 बर्ड पे आपका शुद्ध मुनाफा सत्रह हजार कितना बताया आपने?
सात सौ रुपया।
सत्रह हजार सात सौ।
हाँ।
चलिए बहुत अच्छी बात है। और ये आपका फर्स्ट टाइम ही था।
हाँ पहली बार था इसीलिए जानकारी भी थोड़ा कम थी।
जी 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 जी।
हाँ।
अच्छा तो आप नए फार्मर भाइयों को जो कि आप जैसे एज वाले हैं, यानी जो एकदम युवा वर्ग है अभी बीस से लेके और पच्चीस के बीच में, इन भाइयों को क्या कहना चाहेंगे?
हम्म, हाँ। इन भाइयों को यही कि मन लगा के काम कीजिए, उसके बाद रिजल्ट अच्छा ही होगा। जब काम किए रहेंगे तो अच्छा रिजल्ट आएगा।
जी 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 जी।
हाँ।
अ,
कोई घबराने की बात नहीं है, एकदम मन लगा के काम करिए तो अच्छा रहेगा।
जी और सबसे ज्यादा जरूरी चीज जो है कि आप किसी के मार्गदर्शन में काम करिए, क्योंकि सबसे ज्यादा पोल्ट्री में सबसे ज्यादा जरूरत है मार्गदर्शन की।
हाँ हाँ।
अगर कोई आपका अच्छा खासा मार्गदर्शन करेगा तो आप जाहिर सी बात है नुकसान कम से कम होगा।
हाँ जानकारी रहेगी किसी अच्छे फार्मर से, जैसे हमें अजय भाई ने बताया, इनके देख रेख में हमने किया तो अच्छा रिजल्ट आया।
जी।
ऐसे किसी अच्छे फार्मर से करेंगे तो रिजल्ट अच्छा आएगा।
जी जी ये तो भाई सही है।
हाँ।
अच्छा रमेश भाई अब आगे से क्या प्लान है आपका?
अब आगे से प्लान है भाई कि पोल्ट्री को आगे बढ़ाएंगे इसको।
जी।
हाँ।
अभी आप अपना खुद से ही काम करेंगे या कॉन्ट्रैक्ट बेस पे काम करेंगे, किस तरह से करेंगे आगे से?
अब आगे से तो रहेगा तो अभी कांटेक्ट से करेंगे या देखेंगे तो खुद से करेंगे अभी।
जी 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 जी।
हाँ। क्योंकि हमारे इधर सिद्धांत नगर में कंपनी वाले कम हैं।
हम्म हम्म हम्म।
हाँ।
यानी आपके जिले में जो इंटीग्रेशन का काम होता है ये अभी कम है।
हाँ। हाँ कम मात्रा में है।
जी जी, बिल्कुल ही नहीं है और बाकी प्राइवेट वाले ही हैं, जो भी है वो प्राइवेट वाले हैं।
प्राइवेट वाले।
तो रमेश भाई, आपको इस लाट में अच्छा खासा मुनाफा हुआ, इसके लिए बहुत बहुत बधाई हो।
बहुत बहुत धन्यवाद भाई साहब आपका भी।
और मैं आशा करता हूँ कि आगे से भी आप बहुत ही बेहतर करेंगे, जो भी काम करेंगे। मैं दोस्तों को एक ही चीज बताना चाहूंगा कि ये रमेश भाई वही हैं जो कि जिस दिन ये बच्चा चूजा लेके गए थे, हमारे पास से ही लेके गए थे, हमने ही इनको चूजा और दाना, दवा, फीडर, ड्रिंकर सब कुछ दिया था। क्यों रमेश भाई?
हाँ हाँ भाई साहब वहीं से लाए थे बलरामपुर से सब।
तो दोस्तों, और जिस दिन हमने इनको दिया, ये अपने फार्म पे लेके गए थे, उसके जस्ट दूसरे ही दिन ये भाई साहब ने मुझे कहा कि भैया इसको किसी भी तरीके से हमारे यहाँ से उठवा लीजिए और बेचवा दीजिए कहीं भी। तो ये इतना होपलेस हो गए थे दोस्तों, पर हमने इनको साहस दिया और बताया कि आप करिए, मन लगाइए। आज दोस्तों 500 बर्ड में इनको सत्रह हजार सात सौ रुपये का शुद्ध मुनाफा हुआ है। ये कम नहीं है दोस्तों, अब इसके हिसाब से आप जोड़ सकते हैं। पर हाँ दोस्तों, एक चीज मैं जरूर कहना चाहूंगा कि रमेश भाई का जिस तरह से मुनाफा हुआ है, इस तरह से मुनाफा होगा सभी भाइयों का हो सकता है, पर इसमें कहीं ना कहीं रेट जो है बहुत मायने रखता है। अगर आपको मंडी सही से मिल जाएगी तो आपको अच्छा खासा मुनाफा हो सकता है। अगर यही मंडी अगर सही से नहीं मिलेगी तो आपका नुकसान भी हो सकता है।
हाँ भैया।
है ना भाई?
हाँ हाँ।
चलिए रमेश भाई, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा और हो सकता है कि इससे किसान भाइयों को भी बहुत ही ज्यादा लाभ होगा।
हाँ।
Thank you भाइयों।
धन्यवाद भैया।
तो दोस्तों यह वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आशा करता हूं दोस्तों कि यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें, क्योंकि दोस्तों मेरे चैनल से आप लोगों को निश्चित ही मदद मिलेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, शेयर भी करें, साथ में ही दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा लोग सपोर्ट करिए, क्योंकि आप जितना ज़्यादा सपोर्ट करेंगे हम उतना ही बेहतर से बेहतर वीडियोस आप लोगों के लिए लाते रहेंगे। Thank you दोस्तों।